जय हिंद, नमस्कार मेरे शेर शेर न्यूज़, स्वागत है आप सबका अपने YouTube channel commando academy में। दोस्तों आज का वीडियो स्पेशली ssc gd 2024 को लेकर है। आप सबको पता है इस बार एसएससी फिजिकल और मेडिकल साथ में लेने जा रही है, जैसे कि आर्मी में होता है। एसएससी में इस बार हो रहा है, इससे कई फायदे होंगे, हाँ इसके कई नुकसान भी हो गए हैं। स्पेशली इस बार, अगली भर्ती में नहीं होंगे, इस बार हो गए हैं, क्योंकि कई ऐसे बच्चे थे जो ये सोच रहे थे कि एक बार फिजिकल कंप्लीट हो जाए उसके बाद मैं मेडिकल ठीक करा लूंगा, या जिनके छोटी मोटी नाक का कोई पॉइंट था, आंख का था, वो उनको बहुत बड़ी परेशानी हो गई अब, ठीक है। लेकिन दूसरी ओर इसके फायदे भी है। पहला फायदा, सबसे बड़ा फायदा तो ये कि भर्ती में तेजी आएगी, यानी जो दो कट ऑफ बनती थी अब एक ही कट ऑफ होगी फाइनल, यानी जो बच्चे क्वालिफाई होंगे वो फिजिकल मेडिकल देंगे और सीधा फाइनल लिस्ट। तो बीच की जो एक कट ऑफ है जो लगभग तीन चार महीने का समय खाती थी वो खत्म हो गई, इससे भर्ती में तेजी आएगी, सबसे बड़ा फायदा तो ये है। और भी इससे कई फायदे, फायदे कैसे हैं मैं आपको बताता हूं, कई फायदे हैं आपको इस भर्ती में। हाँ, एक मेडिकली तौर पे जो आपको परेशानी हो रही है वो तो फायदा नहीं है, बाकी इससे कई फायदे हैं। जैसे उदाहरण के लिए समझो कि दो बच्चे हैं जिसके मान के चलो एक बच्चे के 101 नंबर है, एक बच्चे के कोई एक दूसरा बच्चा है उसके भी मान के चलो कि 102 नंबर है, एक 101 है, एक 102 है। जब फिजिकली कट ऑफ आई तो ये लड़का क्या हो जाता है, सेलेक्ट हो जाता है, और किसके लिए जाता है, मेडिकल के लिए। तो अब क्या होगा, ये लड़का क्या हो जाएगा, बाहर हो जाएगा। भाई इन दोनों में से अगर एक लेना है तो क्या हो जाएगा, ये बाहर हो जाएगा। अब ये बच्चा यहां जाके मेडिकल में फेल हो जाता है, तो ये बच्चा तो पहले फिजिकल में फेल हो गया तो उसको तो बुलाने से रहा, और ये भी मेडिकल में फेल हो गया, तो अगर वो जो एक सीट है वो खाली की खाली रह गई। समझ में आ रही है जो चीज मैं बता रहा हूं आपको कि इससे होता क्या, कई बार ऐसा होता है कि एसएससी में आपने देखा होगा जब पच्चीस हजार पदों पर भर्ती होती है, मैं हर बार बताता हूं, तो भी आपको पता पच्चीस हजार पदों में से कितने पद भरे जाते हैं, तेईस हजार कुछ, दो हजार पद खाली रह जाते हैं। इसी कारण वो खाली रह जाते हैं, ये दो कट ऑफ के कारण। इस बार पद खाली नहीं रहेंगे तो इससे कट ऑफ डाउन जाने का चांस रहेगा, भले ही वो पॉइंटों में नीची हो लेकिन नीची होगी। कारण क्या है, हर बार जैसे समझ गए होंगे आप, जैसे उदाहरण के लिए आप एक चीज और ले लो कि दो बच्चे हैं, एक बच्चे के मान लो 101.1 नंबर है, दूसरा बच्चा है उसके 102 पॉइंट या 102 नंबर है। इनमें से फिजिकल में जाएगा तो कौन सा बच्चा जाएगा, अगर एक ही कैटेगरी का है तो आप बोलोगे सर ये जाएगा, ठीक है जी, ये चला जाता है। और ये क्या हो जाता है मेडिकल में, मान लो ये दोनों बच्चों पास होते हैं फिजिकल में, लेकिन कट ऑफ के आधार पर पहले कौन जाएगा, ये जाएगा, और इसको बाहर कर दिया जाएगा, ये जाके मेडिकल जाता है, मेडिकल में फेल हो जाता है, तो आगे जो सीट रहती है एक, वो खाली रह जाती है, समझ गए। तो वो सीट अब खाली नहीं रहेगी, यानी इस वैकेंसी में जितने पद है, लगभग जो छियालीस हजार कुछ पद है, वो पूरे के पूरे फुलफिल होंगे, यानी एक भी पद खाली नहीं रहेगा। ये सबसे बड़ी बात है।
समझ गए लाड लोग? तो इस वैकेंसी के फायदे भी, एक तो भर्ती में तेजी आएगी जिसकी वजह से कम समय में भर्तियां कंप्लीट होगी, अगली वैकेंसी के लिए भी राह खुल जाएगी और जल्दी जल्दी वैकेंसी होगी। पहला फायदा तो ये। दूसरा फायदा ये कि कोई भी बच्चा जैसे जो फिजिकल पास होगा उसको मेडिकल कराने का मौका मिलेगा, तो ये भी उसको कॉन्फिडेंस आएगा अगली भर्ती में भी कि हाँ वो मेडिकली तौर पे फिट है तो ज्यादा अच्छे से मेहनत कर पाएगा। ये दूसरा फायदा। तीसरा फायदा ये कि एक बच्चा फिजिकल पास होता है लेकिन कट ऑफ में बाहर रह जाता है मेडिकल के बिना, दूसरा बच्चा मेडिकल में जाता है वो मेडिकल में बाहर हो जाता है, इस चक्कर में पद खाली रह जाता है, तो पोस्ट ऑफ वैकेंसी खाली नहीं रहेगी। ये मुख्य फायदा आपको, यानी इस बार एक भी पद खाली नहीं रहेगा, जबकि आज तक का इतिहास उठा लेना ssc gd की भर्ती में हर बार कम से कम दो हजार ढाई हजार पद खाली रह जाते हैं, वो कैटेगरी वाइज पोस्ट वैकेंसी खाली रह जाती है, तो अब वो नहीं होगा। ठीक है, अगर आपको विश्वास नहीं तो आपको ये भी पता होगा इससे पिछली से पिछली जो भर्ती थी उसमें एक बार कट ऑफ आई थी, फिर और बीस हजार बच्चों को बुलाया गया था, पद खाली रह जाते हैं ऐसा, तो वो चीज अब खत्म हो जाएगी। क्यों? केवल एक कट ऑफ आई है, जो फिजिकल में क्वालिफाई हो उनका मेडिकल भी होगा और फिर एक फाइनल कट ऑफ आएगी। तो इससे विद्यार्थियों को कई प्रकार के फायदे हैं। ये पॉजिटिव चीज है, इसको नेगेटिव ना ले। हाँ, ये इस बार थोड़ा सा नेगेटिव असर इसलिए कर रहा है कि कई ऐसे बच्चे थे जो वेट कर रहे थे कि फिजिकल देने के बाद में हम मेडिकल में अपना सुधार कर लेंगे, उनके लिए थोड़ा सा नुकसानदायक है क्योंकि समय भी नहीं मिला, ये अपडेट भी लेट आई और वो रह गए, उनको थोड़ी बहुत परेशानी होगी। बाकी रीमेडिकल भी तुरंत ही है, तो इससे भर्ती में भी स्पीड आएगी। जो बच्चे फिजिकली के लिए क्वालिफाई होंगे उनको मेडिकल देने का मौका मिलेगा, ताकि इससे उनको ये क्लियर हो जाएगा कि अगली बार के लिए वो तैयार है या नहीं है। ठीक है लाडलो, तो इसका फायदा है, कई फायदे हैं, तो आप इसको बिल्कुल भी ये ना सोचे कि कहीं से कहीं तक नेगेटिव। ठीक है, जय हिंद, जय भारत।